हेलो बच्चों, myself Kishore Shekhawat, team physics CLC Sikar, और आज हम शुरू करने जा रहे हैं GURUNEETi का पार्ट फोर। जैसा कि आप जानते हैं इस GURUNEETi में टोटल इक्कीस टॉपिक्स हैं, जिसमें से हम आपको आज डिस्कस करवाने जा रहे हैं topic number four, that is rotational motion, घूर्णन गति। अभी जैसे मैं इन क्वेश्चंस को अरेंज कर रहा था तो मैंने इनका पूरा सीक्वेंस जब देखा तो मैंने पाया कि इस टॉपिक में पांच या छह ऐसी जगह से जगह हैं जहां से मोस्टली क्वेश्चंस आपके आ रहे हैं। तो मेरा ये मानना है कि अगर उन पांच या छह जो साइटें हैं उनके सारे क्वेश्चंस और उनकी तरह के क्वेश्चंस अगर अपन कर लेते हैं तो मान के चलें टॉपिक कवर करने में अपने को ज्यादा कोई मुश्किलात नहीं करनी पड़ती है। बिल्कुल सिंपल सिंपल इसका पार्ट है। कौन कौन से ऐसे पार्ट है जहां से क्वेश्चंस आ रहे हैं? एक तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है यानी जड़त्व आघूर्ण, दूसरा है रेडियस ऑफ गायरेशन यानी घूर्णन त्रिज्या, क्वेश्चन वहां से भी आ रहे हैं। तीसरा अपन बात करते हैं इसमें तो जैसे equations of uniform angular acceleration के क्वेश्चंस इसमें है, यानी जो एक समान कोणीय त्वरण की गति जो है उसके क्वेश्चंस भी यहां से पूछे जा रहे हैं। वहां से अपन बाहर निकलते हैं तो उसके बाद आपका टॉर्क है, टॉर्क कैसे फाइंड करना है, टॉर्क का जो simple torque into I alpha उसमें अल्फा कैसे निकालना है, उसी क्वेश्चन है। एंगुलर मोमेंटम कोणीय संवेग है, जे इक्वल टू आपका आई इंटू ओमेगा है, उससे ओमेगा निकालना है, उसी क्वेश्चन है। उसके बाद जो वेरियस टाइप्स की काइनेटिक एनर्जी है उनके टाइप्स हैं, ट्रांसलेशनल है, रोटेशनल है, यानी शुद्ध स्थानांतरित गति की जो काइनेटिक एनर्जी है, प्योर आपकी रोटेशन मोशन है उसकी काइनेटिक एनर्जी है, जब साथ में रोलिंग मोशन होती है तो उसकी टोटल एनर्जी है, उनके क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चंस वहां खूब सारे हैं। कोई बॉडी है वो किसी इंक्लाइंड प्लेन पे जब ऊपर चढ़ती है तो उसमें एच मैक्सिमम कितना होता है, किसी बॉडी को स्टॉप करना है तो उसमें कितना वर्क डन हमको करना पड़ता है, वहां ट्रांसलेशन के अगेंस्ट कितना है, रोटेशन मोशन कर रहा है तो उसके लिए अगेंस्ट कितना वर्क डन करना पड़ता है, और कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम, ये चार पांच जगह हैं, यहां से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो फर्स्ट जो क्वेश्चंस है, जो इसमें पांच छह जो पार्ट है उनमें से जो पहला पार्ट है उसका है, अपन देखें तो वो है मोमेंट ऑफ इनर्शिया है। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया के अगर क्वेश्चंस अपन देखेंगे तो एक तो आप ध्यान रखें कि इसमें क्वेश्चंस कहां से कैसे आ रहे हैं। तो मेरा मानना देखो इसमें कि जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो जो सिमेट्रिकल बॉडीज हैं, जो सममित वस्तुएं हैं, उनके एक तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया के फॉर्मूले हमको याद होने चाहिए। जैसे अपन बात करते हैं इसमें सदा हरि, सदा हरि, ये वो एक सिंपल ट्रिक है जिससे आप सिमेट्रिकल बॉडी जो है उनके मोमेंट ऑफ इनर्शिया याद रख सकते हैं, और बड़ा इसमें इंपॉर्टेंस भी है। यहाँ एस का मतलब है solid sphere, solid sphere and ठोस गोला, ठोस गोला, और ये डी से मतलब है डिस्क यानी चकती, और एच का मतलब है होलोस्फीयर, होलोस्फीयर, और आर का मतलब हो गया, वैसे आर आई है रिंग, वलय, वलय। चकती या अपन कहते हैं ठोस बेलन, सॉलिड सिलेंडर, सॉलिड सिलेंडर। चकती ठोस बेलन का एक तरह का ही फॉर्मूला होता है। वलय और खोखला गोला, खोखला बेलन, होलो सिलेंडर, होलो सिलेंडर। ये टोटली चार और दो छह हमारे पास मेटल बॉडीज हैं और इनके मोमेंट ऑफ इनर्शिया के फॉर्मूले हमको याद होने ही चाहिए। अगर ये याद नहीं है तो पर NEET किस बात ही कर रहे हैं, ये तो हमको बहुत पहली प्राथमिकता है साहब। तो ठोस गोला जो है इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया यदि अपन देखें तो कितना है, दो बटा पांच एम आर स्क्वायर। चकती का है one by two M R square, hollow sphere है दो बटा तीन एम आर स्क्वायर, और जो वलय है उसका है एम आर स्क्वायर यानी वन एम आर स्क्वायर। ये इसका जो कॉफिशिएंट उसको अपन देखें तो यहाँ कितना टू बाई फाइव है, यहाँ वन बाई टू है, टू बाई थ्री है, ये कितना है वन, टू बाई फाइव यानी point four, one by two यानी point five, two by three यानी पॉइंट सिक्स सिक्स सेवन अप्रोक्स मान ले, और ये वन। कि जो वो ऑर्डर है जिसमें आप देख पा रहे हैं कि लगातार इससे मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपका इंक्रीज होता जा रहा है। कब? अगर ये सारी बॉडी कैसी सेम मास की हो, सेम रेडियस की हो, तो ये फॉर्मूला आपके फिक्स हो जाते हैं, ये हमको याद रखने चाहिए। और जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया सबसे ज्यादा किसका है, जब मास और रेडियस बराबर है सबसे अधिक किसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है, रिंग का होता है। रिंग का सबसे ज्यादा मोमेंट ऑफ इनर्शिया है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा है तो रोटेशन मोशन में जो चेंज होगा उसमें चेंज के अगेंस्ट या चेंज में जो बदलाव हो रहा है, यानी आप उसको जैसे अपन ऐसे कह सकते हैं कि कोणीय गति में किसी भी प्रकार के परिवर्तन का अपोज सबसे अधिक कौन करेगा, जिसका आई ज्यादा होगा। सबसे अधिक अपोज कौन करेगा, ये रिंग करेगा। सबसे कम अपोज कौन करेगा, ठोस गोला करेगा, सबसे कम। अच्छा, एक बात और भी है कि जब भी हम किसी तरह की कोई मोशन करते हैं जो काइनेटिक एनर्जी इसमें आती है, तो उनमें भी सबसे ज्यादा रोटेशनल इफेक्ट किसमें है, इसमें है। सबसे कम रोटेशनल इफेक्ट किसमें है, इसमें है। जब हम किसी नत्तल से किसी बॉडी को छोड़ते हैं, बॉडी रोल करते हुए नीचे आती है, तो वहां ट्रांसलेटरी मोशन भी है और रोटेशन मोशन भी है।
दोनों आएंगे। तो किसमें रोटेशन मोशन ज्यादा होगी, किसमें कम होगी? जिस, अब देखो सबसे अधिक रोटेशन किसमें आएगा, रिंग में आएगा, वो तेज घूमेगा, चलेगा कम। अगर हम इन सारी बॉडीज को मान लो हमारे पास एक इंक्लाइंड प्लेन है, वहां से उनको सबको एक साथ छोड़ दें, सबको एक साथ अपन छोड़ेंगे तो जब ये नीचे आएंगी तो नीचे आने के दौरान सबसे ज्यादा मोमेंट ऑफ इनर्शिया जिसका होगा उसमें रोटेशनल इफेक्ट सबसे ज्यादा होगा, यानी इसमें घूमने की प्रवृत्ति ज्यादा होगी, चलने की प्रवृत्ति कम होगी। ये कम चलेगा तेज घूमेगा, और ये तेज चलेगा और कम घूमेगा। सबसे पहले कौन पहुंचेगा, ये सबसे पहले पहुंचेगा। तो नत्तल पे नीचे पहुंचने का जो ऑर्डर है वो आप देख सकते हैं, सबसे पहले कौन ये आएगा, उसके बाद ये, उसके बाद ये, सबसे लास्ट, लास्ट में कौन आता है, रिंग आती है। वजह यही है। अभी क्वेश्चन सिंपल है, आप याद कर सकते हो, क्वेश्चन सीधे पूछते हैं। साथ साथ कौन पहुंचेगा, आप देखें चकती और ठोस बेलन साथ पहुंचेंगे, वले खोखला बेलन साथ पहुंचेंगे। तो सारा खेल यहीं से कनेक्टेड है, ये हमको याद होना चाहिए। एक जो पतली छड़ होती है, छड़ का हमको मोमेंट ऑफ इनर्शिया याद होना चाहिए साहब। सेंट्रो मास के अबाउट अपन निकालते हैं, एक एंड के अबाउट निकालते हैं, मास इसका मान लो एम है, लेंथ इसकी एल है, तो इसके अबाउट कितना होता है one by twelve M L square, और ये one by three M L square. अभी याद है तो इजी है। वो जो रेडियस ऑफ गायरेशन पर निकालते हैं के, जैसे आप जानते हैं I is equal to क्या होता है, एम के स्क्वायर। तो के हमारे पास कितना होगा, आई बाई एम का root, radius of gyration. I यहां पर है गिवन एक्सिस के about moment of inertia, M total mass of system, यदि इनको फॉलो कर दो तो कहां दिक्कत है जी। तो ये पहला पार्ट है, इस पे बना रहे हैं। और एक इसमें आता है कि कोई पार्ट अपन रिमूव कर दिया, रिमूव करने के बाद जो पार्ट का रिमेनिंग का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया वो आई क्या होता है, I remaining, I remaining is equal to है आई टोटल माइनस कौन सा, I removed, I removed, removed या कट, are इसको मैं कट कर देता हूं। ओके, तो इसको अपन दोबारा लिख देते हैं। उसमें क्या होगा, R remaining is equal to R total minus R cut. इसको फॉलो करें तो आराम से क्वेश्चंस आपके बन जाएंगे। ओके, तो अब अपन आते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे। तो ये क्वेश्चन है, हमारे पास तीन स्फेरिकल सेल हैं, तीन स्फेरिकल सेल है, इनको इस तरह से अरेंज कर रखा है और ये एक्स एक्स डैश है, इसके अबाउट आपको total moment of inertia find करना है। तो आप ये देखो इसमें करना क्या है जी, आई एक्स एक्स डैश, तीन बॉडी है, इनकी नंबरिंग कर सकते हो आप वन टू और थ्री। तो इसको अपन ऐसे लिखते हैं I one plus I two plus I three. अब देखो गिवन एक्सिस जो है वो टू और थ्री के लिए तो सिमेट्रिकल है, बॉडी सेम है, तो इसको अपन ऐसे कर सकते हैं क्या कि I one plus कितना टू आई टू, क्योंकि आई टू आई थ्री आपस में कैसे बराबर है।
अच्छा, अब इनके वैल्यू लिखने हैं, तो आप देखो वन जो होलोस्फीयर है उसकी एक्सिस क्या है, ये इसके डायमीटर के अबाउट है, इसके व्यास से निकल रही है, और व्यास के अबाउट आप जानते हैं कोई हमारे पास जो होलोस्फीयर है उसके अबाउट, व्यास के अबाउट जो आई अपन निकालते हैं तो आई हमारे पास होता है कितना है, दो बटा तीन एम आर स्क्वायर, दो बटा तीन एम आर स्क्वायर। आर यहां पर है स्मॉल are, तो कोई इश्यू नहीं है, उसको बदल लेंगे। तो देखो two by three M R का square plus two into two into I two. हमको निकालना है इसकी जो स्पर्श रेखा है, इसकी जो टेंजेंट है उसके अबाउट, तो ये आईसीएम प्लस दिस, तो एक्चुअली इसका जो आई टू होगा उसको अगर अपन अलग से लिख दें बाहर, तो आई टू है क्या, इसका व्यास के सापेक्ष प्लस कौन सा एम आर स्क्वायर, इसको अपन निकालते हैं पैरेलल अक्ष थ्योरम से, समांतर अक्ष प्रमेय से, और वो कहती है ICM plus M D square, I C M plus M into D square. I C M दो बटा पांच या दो बटा तीन, ये तो हो गया आपका दो बटा तीन एम आर स्क्वायर और प्लस एम आर का स्क्वायर, तो दो बटा तीन प्लस एक पांच बटा तीन, तो ये हो गया जी five by three, five by three M R square. Okay, अब इनको अपन ऐड कर देते हैं, तो two into five by three M R square. Okay, तो ये हमारे पास two M R square by three, ये फाइव इंटू टू कितना टेन अपॉन थ्री, एलसीएम कितना थ्री, तो ये हो गया two plus ten upon three और M R square, ten upon three, sorry twelve upon three यानी four, four M R square इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, तो यहां समांतर अक्ष पर में, लंबवत अक्ष पर में वो भी हमको आनी चाहिए। समांतर अक्ष पर में क्या कहलाती है, समांतर अक्ष पर में मान लो कोई बॉडी हमारे पास है और हमें इसके अबाउट I निकालना है, आई तो जिस अक्ष को अपन यहाँ फाइंड करने जा रहे हैं वो अक्ष सेंटर मास के अलावा कहीं और से पास हो रही है, और का मतलब ये बॉडी के इनसाइड हो चाहे आउटसाइड कहीं पर भी हो सकती है, उसके अबाउट अपन निकालते हैं। तो अब अगर मुझे इसके अबाउट मान लो ए और बी है, इसके अबाउट आपको आई निकालना है, तो I actually I A B equal to है क्या, तो आप इसके समांतर चलने पहले सेंटर ऑफ मास के अबाउट, इसको मान लो सी डी एक्सिस कर दूं, तो आई सी एम आई जो आपका है ए बी वो क्या है आई सी डी प्लस कितना M into D square, M यहाँ पे टोटल मास है सिस्टम का और डी यहाँ दोनों एक्सिस के बीच की पैरेलल की ये डिस्टेंस है। क्लियर? तो इस तरह से आपको आगे बढ़ना है। नेक्स्ट पे आते हैं भाई, तो अगला क्वेश्चन आपका है कि from a disc of radius capital R and mass capital M, एक डिस्क है उसकी रेडियस आर है, मास उसका एम है, और circular hole of diameter R, आपने आर डायमीटर का एक सर्कुलर होल बना दिया। मान लो ये कोई एक हमारे पास कंप्लीट डिस्क है और इसमें से क्वेश्चन कह रहा है साफ साफ कि हमने ऐसा एक होल बनाया, कंप्लीट है पहले, और इसमें एक ऐसा होल बना दिया जिसमें उसका जो सेंट, उसका जो जो आपने होल काटा है उसकी सरकमफेरेंस, उसकी जो परिधि है वो बड़ी चकती के सेंटर से पास हो रही है, इस तरह से लिखा जा रहा है। तो अगर ऐसा है तो आर इसकी रेडियस है और ये इसका आर डायमीटर है, तो निश्चित रूप से इस, इस जो अपन काट रहे हैं उसकी एक सरकमफेरेंस का जो पॉइंट है वो तो सेंटर से पास हो रहा है, दूसरा इसकी परिधि यानी सरकमफेरेंस से पास हो रहा है दूसरे वाले के। तो ये इस प्रकार का स्ट्रक्चर जिसमें इसको अपन यहाँ से काट के निकाल रहे हैं। तो अपन ऐसे करते हैं, टोटल मास इसका मान लो कितना एम, जिसको अपन यहाँ से काट के अलग करेंगे उसका मान लो मास कितना है एम डैश। चकती है, मास सरफेस पे अपन डिस्ट्रीब्यूट होता मान सकते हैं। और ऐसी स्थिति में जो मास होता है, मास वो इसकी रेडियस के प्रोपोर्शनल, रेडियस के वर्ग के समानुपाती होता है। मास का होता है तीन तरह का वितरण, कौन कौन सा, रेखीय द्रव्यमान वितरण और पृष्ठीय और कौन सा वॉल्यूम, जिसको अपन कहते हैं linear mass distribution lambda, surface mass distribution sigma और वॉल्यूम मास डिस्ट्रीब्यूशन कौन सा रो, तीन तरह का होता है। तो इस तरह से अपन इसको देखें तो यहाँ अगर मैं इसी से ज्ञात करता हूं कि एम डैश कितना है, तो देखो M dash by M is equal to R dash by R, इसका होल स्क्वायर। आर डैश हमारे पास आर बाई टू, इसकी रेडियस कितनी होनी चाहिए, रेडियस अगर इसका डायमीटर ये आर हो गया ना पूरा जिसको अपन काट रहे हैं उसका, तो आर डैश कितना होगा आर बाई टू, तो ये R by two upon R, तो वन बाई टू का स्क्वायर कितना वन बाई फोर, ये हो गया वन बाई फोर। आर डैश कितना आर बाई टू है ना, आर से आर कट गया तो वन अपॉन दो का स्क्वायर कितना वन बाई फोर, तो एम डैश कितना एम बाई फोर है। तो जो एम डैश हमारे पास था ये एम डैश कितना हो जाएगा एम बाई फोर। अब आपसे पूछा क्या जा रहा है कि इसको यहां से काटने के पश्चात जो रिमेनिंग बॉडी है उस रिमेनिंग बॉडी का जो पहले हमारे पास बॉडी थी उसके सेंटर मास और उसके प्लेन जो प्लेन है उसके परपेंडिकुलर एक्सिस के अबाउट आपको आई निकालना है। तो क्या करेंगे आप देखो कि आई जो इसका है रिमेनिंग इज इक्वल टू क्या होगा आई टोटल माइनस कौन सा आई कट टोटल, यानी इस पूरे का मास एम है, आर रेडियस है, तो चकती का ये क्या बन गया ज्यामितीय एक्सिस बन गया, और इसके अबाउट अपन निकालते हैं आई, तो होता है one by two M R square minus. अब जिसको अपन ने काटा है, जिसको अपन ने काटा है उसकी ये, ये क्या है, इसकी परिधि है, इसका सरकमफेरेंस है, तो इसकी परिधि से निकलने वाली और तल के लंबवत एक्सिस के अबाउट अपने को आई निकालना है, जिसको फाइंड करके अपन घटा देंगे। तो इसके अबाउट आई है कितना, तो अगर अपन मान लें ऐसे इसका मास कितना है एम डैश, इसका मास कितना है साहब एम डैश, और इसकी रेडियस कितनी है आर डैश, तो आप मान लो कि एक चकती है जिसका मास कितना एम डैश है, इसकी त्रिज्या कितनी है आर डैश है, और इसका हमें इस अक्ष के अबाउट निकालना दिया है क्या, ये इसकी है परिधि से गुजरने वाले तल के लंबवत अक्षिश है, यानी सरकमफेरेंस से पास होने वाली, और perpendicular to the plane of स्मॉल रिंग जिसको अपन काट रहे हैं, स्मॉल डिस्क जिसको अपन काट रहे हैं उसके अबाउट है, तो इसका हमको आई निकालना है। तो अब ये कैसे निकालेंगे, तो अपन ऐसे मान लें कि एम डैश आर डैश, तो ये आप देखो एक्सिस क्या है, इसके सेंटर मास से पास हो रही है नहीं हो रही है। अब ओनली आपको थिंक करना है इस काटे जाने वाले डिस्क के अबाउट, है ना। तो ये डिस्क है और मुझे इसके अबाउट निकाल, तो अपन चलते हैं पहले इसके सेंटर मास पे। तो क्या बन गया इसका ज्यामितीय एक्सिस, तो half M dash R dash का स्क्वायर प्लस कितना एम डैश आर डैश का स्क्वायर। तो बस इसमें जो आई कट है ना उसको अपन एक बार आप बता दें आई कट है कितना, I cut is equal to कर रहा हूं, ये चकती मान छोटी, तो इसका इस एक्सिस के अबाउट तो कितना हुआ देखो I C M plus M R square, तो आई सी एम कितना है एक बटा दो M dash into R dash square plus M D square, M तो एम इसका एम डैश और ये आर कितनी है, ये भी आर डैश का स्क्वायर, तो one by two plus one कितना हो गया three by two, three by two M dash R dash का square, three by two M dash कितना है देखो M by four, R dash, ये आर डैश कितनी है आर बाई टू है, तो आर बाई टू का स्क्वायर क्या कर दूंगा आर स्क्वायर बाई फोर, ये हो गया तीन बटा बत्तीस, थ्री अपॉन थर्टी टू। लिख दो यहां पर थ्री अपॉन कितना thirty two M R square, M R square यहां से कॉमन ले सकते हो आप, तो ये है वन बाई टू माइनस कितना थ्री अपॉन थर्टी टू और इंटू एम आर स्क्वायर, मैंने कॉमन ले लिया। अब देखो अगर इसमें इसका एलसीएम कितना बत्तीस है, तो इसको मैं सोलह से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, सोलह से डिवाइड कर रहा हूं ताकि एलसीएम आपके सामने। अब ये हो गया देखो एलसीएम थर्टी टू, इसका थर्टी टू, सोलह माइनस तीन, सिक्सटीन माइनस थ्री कितना हुआ थर्टीन, तो आपका आंसर है thirteen upon thirty two M R square कर देंगे। तो इस तरह से आपको करना है, आई टोटल माइनस कौन सा आई कट, जो भी बॉडी है पहले आप फाइंड कर लो गिवन एक्सिस के लिए पूरी बॉडी का कितना था, उसके बाद जिसको अपन ने काट दिया उस काटे जाने वाले के कारण उस एक्सिस पर कितना मोमेंट ऑफ इनर्शिया था वो निकाल लो और डिफरेंस कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। ओके, तो इसका आंसर आपका है फर्स्ट। बढ़े आगे तो नेक्स्ट, अच्छा अब कुछ बात कर लेते हैं अपने जो CLC के जो न्यू बैचेज आपके हैं दो हज़ार तेईस और चौबीस के, उसकी कुछ डिटेल्स आप बता देता हूं। टारगेट बैच आपका शुरू होने वाला है, फाउंडेशन कोर्स शुरू हो रहा है, टू इन वन कोर्सेज जो CLC का यूनिक बैच जिसमें हम लोग इलेवन ट्वेल्थ दोनों की जो स्टडी है वो एक ही साल में पूरी करवा देते हैं, और उसमें ट्वेल्थ और इलेवेंथ जो बच्चा किसी गांव के स्कूल में, किसी छोटे शहर के स्कूल में, कहीं कहीं भी या कहीं उसने फाउंडेशन भी करा है, जिस भी बच्चे ने इलेवेंथ क्लास ढंग से नहीं पढ़ा है वो बच्चा पुनः हमारे साथ जुड़ करके और ग्यारहवीं और बारहवीं दोनों सालों के सिलेबस को एक ही साल में पूरा कर सकता है। हमारी टीम पूरा सिलेबस एक साल में कंप्लीट करवाएगी। बहुत शानदार एक बैच है। अब आप सोचो देखो, एक ही साल में एक ही फीस में दो सालों का सिलेबस पूरा आपको करवाया जा रहा है।
तो एक यूनिक चीज है जिसको आप फॉलो कर सकते हैं, कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं, आप CLC जुड़ सकते हैं। टारगेट बैचेज हैं, ट्वेल्थ पास स्टूडेंट्स होना चाहिए। इसकी अवधि आप जानते हैं वन ईयर होती है। स्टार्ट हमारा बैच होने वाला है 6 अप्रैल 2023 से, 6 अप्रैल 2023 से बैच स्टार्ट होने वाला है। फाउंडेशन कोर्सेज हैं, first batch start from 6 April, ये भी आप देख सकते हैं इसमें। और एनडीए की भी हमारे पास यहाँ पर बहुत शानदार टीम के साथ ये काम चालू हो रखा है, तो आप इनको ज्वाइन कर सकते हैं ना। टारगेट कोर्स की जो ट्वेल्थ पास की कंडीशंस हैं ये सब जो है, और इसके लिए आप CLC एक बार विजिट करें, आप अपने बच्चे के साथ, फैमिली के साथ आप आए और विजिट जरूर करें आप, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, देखो CLC सेंटर्स जो हमारे हैं, क्लासरूम है, टेस्ट सेंटर्स हैं, उनको आप देख लीजिएगा। क्लासरूम के जो बैचेज हमारे हैं SIKAR में है, ये एड्रेस आपके सामने है, कॉन्टेक्ट नंबर दे रखा है, उन पे आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं जाने से पहले। अलवर है, जयपुर, जयपुर में यहाँ दो सेंटर हैं, एक प्रेरणा स्थली है, दूसरा है विजय स्थली, जिनके एड्रेस आपके सामने है साहब। ये कॉन्टेक्ट नंबर भी आपको दे रखे हैं, उन पे आप बात कर सकते हैं। टेस्ट सेंटर्स जो हैं उनको देखें तो कोटा है, बीकानेर है, जोधपुर है, दिल्ली है और हिसार। कोटा, बीकानेर, जोधपुर, दिल्ली, हिसार। SIKAR आपका है ही है, उसमें तो ऑफलाइन ऑनलाइन जैसी मर्जी आप देख सकते हैं। ऑनलाइन तो कहीं कहीं भी, भी आप देख सकते हैं, कोई इसमें मुद्दा नहीं है, ठीक है। तो ये कुछ बैचेज रहे, बढ़ते हैं आगे। और ये DIAMOND TEST SERIES है अभी NEET 2023 के लिए, इनका सिलेबस है, उनकी डेट, डेट्स वगैरह हैं, उनको आप देख सकते हैं। टोटल टेस्ट जो हैं उनको देख सकते हैं। और उसके बाद जो आपके दंगल का पूरा सिलेबस आपके सामने है, Full Syllabus Test होंगे, बड़ा शानदार पेपर होता है, fully NEET oriented, NCERT oriented काम होता है। तो इनको आप ज्वाइन करें और बिल्कुल इससे आपको शार्पनेस मिलेगी। पेपर जो NEET का होगा उसको देने से पहले आपकी तैयारी, आपकी किस तरह से, आपकी स्ट्रेटजी कैसे बनानी है, आपको प्लानिंग कैसे करनी है, उनको आप यहाँ तय कर सकते हैं। ओके, तो बढ़ते हैं अपन आगे। तो अगला क्वेश्चन है जो NEET सेकंड 2016 में पूछा गया था, मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्वेश्चन है। उसमें क्या क्वेश्चन दे रखा है, एक लाइट रोड ऑफ लेंथ, ये कोई हमारे पास एक रोड है जिसका लेंथ स्मॉल एल है, लाइट है, मासलेस है, और इस पे दो पार्टिकल्स आपने अटैच कर रखे हैं एम वन और एम टू। आपको पूछा ये कि इसके सेंट्रोमास, जो इसका सेंट्रोमास जहां पर भी है, उस सेंट्रोमास के अबाउट, सेंट्रोमास के अबाउट इस सिस्टम का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है। तो इसमें दो तरीके हैं, या तो आप क्या करें कि यहां से इसकी डिस्टेंस निकालें आर वन, ये डिस्टेंस निकालें कौन सी are to, दो पार्टिकल है तो आप ये कह सकते हो कि आई इसका है कितना M one R one square plus कौन सा जी एम टू are to का स्क्वायर।
ठीक है, अब इस प्रोसेस से अपन उसको सॉल्व करेंगे, आर वन निकालेंगे। आर वन भी हमारे पास होती है, सेंटर मास की पोजीशन है। आर वन होती क्या है, M two upon M one plus M two into total इनका बीच का डिस्टेंस होता है। Are to भी निकाल लेंगे, वैल्यू पुट करेंगे, सोल्व करेंगे, और सोल्व करने पर हमारे पास इसकी वैल्यू जो आएगी वो आएगी M one M two upon M one plus M two into L square. यहां जो ये मास है इसको हम कहते हैं रेड्यूस्ड मास, सम्मानित द्रव्यमान। मतलब ये है कि अगर इस टोटल मास को, जैसे ये इसको एक्सिस मान लूं मैं, और यहां से इस पूरे सिस्टम के मास को एल डिस्टेंस पे और म्यू मान लूं, ध्यान करें दो पार्टिकल हैं, परंतु दो पार्टिकल के निकाय को अगर एक कण मान लिया जाए और एक कण मानने पर जो इसका रिड्यूस्ड मास, जो अपन जिस मास को अपन यहां अब मानने जा रहे हैं, जिसको अपन कह रहे हैं रिड्यूस्ड मास, नाम ही रिड्यूस्ड है, जो कुछ कम करके और आप इसको अरेंज करते हैं तो ये म्यू है। तो अगर मैं इस एक्सिस से दोनों के बीच की जो डिस्टेंस एल थी उतनी दूरी पर उस म्यू को पुट कर दूं तो उतना ही मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा जितना कि अलग अलग कणों का अपन निकालते हैं। तो I equal to कितना, म्यू एल का स्क्वायर है, और म्यू हमारे पास कितना, M one M two upon M one plus M two, ये इसका राइट आंसर है, इसको आपको याद रखना चाहिए। नेक्स्ट देखो, ये अभी जो अपन कह रहे थे क्वेश्चन, हाँ इसमें क्वेश्चन क्या है कि from a circular ring of mass capital M radius capital R. Question ये है कि हमारे पास एक सर्कुलर रिंग है। अच्छा, इसके बारे में क्या बोला गया है कि इसका मास कैपिटल एम है, आर इसकी रेडियस है। ठीक है, अब अभी इसका जो ज्यामितीय एक्सिस है, ज्योमेट्रिकल एक्सिस है, उसके about moment of inertia I होता क्या है, एम आर स्क्वायर। अब एक पॉइंट देखो कि जब भी हम किसी वाले से, किसी चकती से कोई भी सिमेट्रिकल पार्ट, कोई एक आर्क यहां से अपन ने काट के अलग कर दिया, 90 डिग्री का कोई आर्क काट के अलग कर दिया, 180 का अपन ने काट के अलग कर दिया, तो एक एक्सिस के अबाउट जो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है, आप जानते हैं कि जब भी इस प्रकार के केसेस में कोई भी सिमेट्रिकल पार्ट हम यहां से काट के अलग करते हैं तो जो बचा हुआ पार्ट है उसका जो आई हम लोग निकालते हैं, आई रिमेनिंग, वो एक्चुअली होता क्या है, सूत्र की प्रकृति वैसी रहेगी, सूत्र की प्रकृति में कोई बदलाव नहीं आता, फॉर्मूला वही रहता है, बस m के बदलने से m डैश और r का स्क्वायर, I R dash, सूत्र की नेचर वही है। आप इसको कितना भी काट दो, बस बदलाव मास आपको लेना पड़ेगा, सूत्र की प्रकृति बदलेगी, मोमेंट ऑफ इनर्शिया वही रहेगा सूत्र के रूप में। एक मिनट सुधार रहा हूं स्टेटमेंट को, सूत्र की प्रकृति वही रहेगी, मास के बदलने से मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपका चेंज हो जाएगा, सूत्र वैसा ही है। पहले भी कितना एम आर स्क्वायर, अभी भी कितना एम आर स्क्वायर है, पर एम क्या है, बदलाव मास। तो अगर क्वेश्चन करा है कि अगर इसका अपन ने 90 डिग्री बनाने वाला एक आर्क यहां से काट दिया, तो 90 के इक्वल आर्क को अपन काटेंगे, टोटल मास एम है, तो इसका मास कितना है, M by four, M by four, M by four, M by four. तो एम बाई फोर की रिप्लेस करने से, हटाने से रिमेनिंग मास कितना रहा, थ्री बाई फोर एम। तो यहां बस इतना सा है कि थ्री बाई फोर ये हो गया एम आर स्क्वायर।
मास लेंथ पे डिस्ट्रीब्यूट है। और ऐसे में अगर आप देखें तो इसको आप ऐसे भी कर सकते हो कि इसकी थर्टी तीन सौ साठ डिग्री एंगल का टोटल मास कितना एम है, पूरा आ गया ना, तो ऐसे वन डिग्री का कितना हुआ एम बाई थ्री सिक्सटी, आपको नाइनटी का निकालना हो तो नाइनटी को मल्टीप्लाई कर दो, कितना एम बाई फोर हो गया। एम बाई फोर यहां से रिप्लेस हो चुका, तो शेष कितना हो गया three by four M R square. तो ऐसे में आप देखो क्वेश्चन कह रहा है कि ये जो आई है अब शेष वाला वो कितना है, के एम आर स्क्वायर है, तो इसमें तुलना करने पर के का मान कितना थ्री बाई फोर आ जाएगा। ठीक है जी। नेक्स्ट इसमें है कि the ratio of the radius of gyration of a thin uniform disc, the ratio of the radius of gyration thin uniform disc, हमारे पास एक पतली डिस्क है और उस डिस्क का हमको रेडियस ऑफ गायरेशन का रेशियो निकालना है, और निकालना किसके अबाउट है, an axis passing through its centre and normal to its plane, और दूसरा किसके अबाउट, डायमीटर के अबाउट। देखो क्वेश्चन आप पढ़ लें ढंग से, इसमें आपको पूछा क्या जा रहा है, हमें पूछा है रेडियस ऑफ गायरेशन यानी घूर्णन त्रिज्या का अनुपात। एक तो पूछा है जो चकती है इसके सेंटर से पास होने वाली और ज्यामितीय एक्सिस ये वाली, यानी इस एक्सिस के अबाउट मान लो के वन, दूसरा इसका जो the disc about its diameter, एक पतली एक समान डिस्क के इसके केंद्र से गुजरने वाले एवं तल के लंबवत अक्ष के प्रत्येक घूर्णन त्रिज्या तथा इस डिस्क के इसके व्यास के प्रत्येक घूर्णन की त्रिज्या से अनुपात ज्ञात कीजिए। तो एक दूसरा इसके है डायमीटर, व्यास के प्रति व्यास तो कौन सा, ये व्यास हो गया, देखो ये व्यास हो गया, दो एक्सिस है के वन और इसको मानता हूं के टू। ध्यान दें, एक तो पूछा है चकती के तल के लंबवत और सेंटर मास से गुजरती एक्सिस ज्यामितीय अक्ष के अबाउट के वन, और एक इसका व्यास है उसके अबाउट कौन सा के टू। चकती वही है, मास कांस्टेंट है, आई बदलेगा तो के बदलेगा। तो अभी कुछ देर पहले मैं कह रहा था कि के एक्चुअली है क्या, आई बाई एम का रूट, ठीक है। आई दी गई एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया है और एम इसका मास, एम तो कांस्टेंट है, इसका मतलब प्रोपोर्शनल कर दूं आई। तो आप इसको ऐसा लिख सकते हो कि K one by K two, K one by K two is equal to root of I one by I two, और इसी में आंसर आपका पड़ा है। तो बताएं मुझे इसके अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होता है, चकती का अपने ज्यामितीय अक्ष के about one by two M R square, तो one by two M R square, और व्यास के सापेक्ष अपन जानते हैं कितना होता है one by four M R square का रूट। एम आर स्क्वायर से एम आर स्क्वायर कैंसिल हो गया, ये वन बाई टू आधा, ये पाव है, आधा पाव का डबल होता है तो टू बाई वन का रूट, तो कर देंगे root two by one, root two by one, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट। ओके, तो ये भी आप कर सकते हैं। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन है, a solid cylinder of mass 2 kg and radius 4 centimetre rotating about its axis at the rate of 3 revolution per minute. 3 revolution per minute, ये क्या है, फ्रीक्वेंसी है।
थ्री रिवॉल्यूशन पर मिनट यानी three by sixty RPS frequency, revolution per second यानी हर्ट्ज, तीन बटा साठ। और इससे अपन निकालते हैं ओमेगा, तो वो होता है टू पाई इंटू एफ। तो two pi into F, F कितना हुआ three upon three upon sixty. तो आप इसको चाहो तो ऐसे कर सकते हो ना, यानी सिक्स अपॉन सिक्सटी, तो pi by ten radian per second. Okay, तो हमें बदलना पड़ेगा ना इसको, क्योंकि हमारे पास ये तो है क्या, एक सिंपल फ्रीक्वेंसी है। The torque required to stop after two pi revolutions, ध्यान दो, दो पाई चक्कर के बाद इसको रोकना है तो हमें कितना यहाँ पे बल आघूर्ण लगाना पड़ेगा, टॉर्क लगाना पड़ेगा। टू पाई रिवॉल्यूशन ये नंबर ऑफ साइकिल्स हैं, तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट होता है टू पाई एन, तो टू पाई एन, रिवॉल्यूशंस कितने हैं टू पाई, इसका मतलब हो गया फोर पाई स्क्वायर। आप क्वेश्चन देखो, एक ठोस बेलन है, वो लगातार घूम रहा है, उसकी आपको ओमेगा दे रखी है और कह रहा है कि दो पाई चक्कर के बाद उसको रोकना है तो कितना बल आघूर्ण लगाना पड़ेगा। तो ध्यान करो बल आघूर्ण होता है क्या है, देखो मैं इससे इसको लेता हूं, टॉर्क इज इक्वल टू है आई अल्फा, ठीक है। आप अपने आई, आई कौन है, सॉलिड सिलेंडर, ठोस बेलन, तो इसका आई तो हम ले लेते हैं, देखो कितना one by two M R square into, एक चकती को रोटेट कर रही थी और उसको हमको स्टॉप करना है, तो स्टॉप करने के लिए अपन लेते हैं इक्वेशंस कौन सा, थर्ड ले रहा हूं मैं, omega square equal to omega naught square plus कितना two alpha into theta. Finally omega क्योंकि स्टॉप करना है जीरो, तो ऐसे में अल्फा कौन सा, एंगुलर रिटार्डेशन होगा, कोणीय मंदन होगा। और कोणीय मंदन अगर अल्फा को अगर मैं मंदन के रूप में लिखता हूं तो चूंकि नेगेटिव यहां अल्फा निकालोगे तो क्या आएगा, ओमेगा नॉट का स्क्वायर अपॉन कितना टू थीटा, नेगेटिव आएगा। और अगर मंदन के नेगेटिव में शामिल कर दूं, नेगेटिव को मंदन मान लूं, एंगुलर रिटार्डेशन में ही नेगेटिव को शामिल कर दूं, तो हमारे पास इसका जो मोड होगा वो कितना है, ओमेगा नॉट का square upon two theta, omega naught square upon two theta. तो देखो ये बन गया अपने पास ओमेगा नॉट का स्क्वायर अपॉन टू थीटा, ठीक है। इसको थोड़ा सा और इजी कर लें तो जैसा कि आप देख रहे हैं one by two M R square, omega naught का स्क्वायर हमारे पास कितना है, पाई अपॉन टेन है, टू थीटा, थीटा भी हमारे पास है, तो ओनली वैल्यू पुट कर देते हैं और सॉल्व करते हैं। देखो तो ये हो गया आपका ओमेगा नॉट का square upon two theta. Come on guys, तो जैसे one by two M mass कितना बताओ, टू के जी, into radius, radius हमारे पास कितना 4 सेंटीमीटर, तो 4 सेंटीमीटर का स्क्वायर है ना, तो 4 का स्क्वायर कितना हुआ 16 सेंटीमीटर, 10 की पावर माइनस टू का स्क्वायर तो कितना 4 इंटू ओमेगा नॉट का स्क्वायर, तो one by two, one by two theta, theta कितना है जी 4 pi square, 4 pi square, omega naught का स्क्वायर ये है pi square upon pi square upon 100। अब इसको करते हैं सॉल्व। आइए पाई स्क्वायर से पाई स्क्वायर कैंसिल हो गया और ये हम लोग ऐसे करते हैं, इसमें देखो 2 से 2 को कैंसिल कर देते हैं, ये 4 इंटू टू कितना 8, 16 अपॉन 8 कितना 2, तो 2 टेन की पावर माइनस का 4 और 100 इसको ऊपर ले जाएंगे तो आपके सामने है जी 2 इंटू कितना 10 की पावर माइनस का 6 न्यूटन इंटू मीटर, ये इसका राइट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट अगेन देखो, a solid cylinder of mass 50 KG, हमारे पास एक ठोस बेलन है जिसका मास कितना 50 केजी है, उसका रेडियस है 0.5 मीटर और उसमें दे रखा है is free to rotate about the horizontal axis, horizontal axis के अबाउट, यानी कोई मान लो एक बेलन है और ये अपनी हॉरिजॉन्टल एक्सिस जो है इसके अबाउट रोटेशन के लिए फ्री है। आपने इस पे धागा बांध दिया और एक धागे धागा एक इससे बांध रखा है, टाइट टू it, यानी इससे बंधा हुआ है, दूसरा सिरा वो फ्री है, उसको अपन यहाँ से खींच रहे हैं। तो आपसे पूछा कितना हम इसमें टेंशन तनाव लगाएं जिससे कि इसमें एंगुलर एक्सेलरेशन कितना उत्पन्न हो जाए, 2 रिवॉल्यूशंस। तो यहाँ पर थोड़ा सा बस बदलाव, बड़ा इंपॉर्टेंस जो है ना यूनिट डायमेंशन का जो चक्कर है, कन्वर्जन के रूप में वैल्यू पुट कौन सी करनी है, बड़ा यहाँ ध्यान रखा गया क्वेश्चंस में। तो ये मास है इसका दे रखा हम लोगों को, रेडियस आपको दे रखा है 0.5, एसआई में है, कोई है समस्या नहीं है। Tension in the string required to produce an angular acceleration of 2 revolutions, तो एक तो अल्फा है ना, ये अल्फा है कितना, 2 रिवॉल्यूशंस, एक रिवॉल्यूशन होता है 2 पाई, तो 2 इंटू कितना 2 पाई, और ये हो गया रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर। सबसे मस्ट थिंग ये है। दूसरा कोई इसमें इश्यू है नहीं। मान लो ये कोई डिस्क है, उसका मैं आपको क्रॉस सामने वाला फ्रंट भी दिखा रहा हूं, और ये इस पे अपन ने कोई धागा लपेट रखा है और इससे अपन इसको लगातार खींच रहे हैं। मान लो अभी इसमें टेंशन टी है, तो टेंशन टी और ये आर, इस टेंशन के अप्लाई करने पे बॉडी ऐसे रोटेट करेगी। तो आप इसमें देख सकते हैं, तो टॉर्क आपने यहाँ अप्लाई करा, टॉर्क इज इक्वल टू होता है आई इंटू अल्फा। तो टॉर्क है कितना, T into R, T into R is equal to I, I है कौन, ठोस बेलन, तो one by two M R square into alpha, into alpha. आपको टी पूछा, एक आर से एक आर बढ़ा देता हूं, तो टी का वैल्यू हमारे पास, और एम कितना है 50 के जी, चलो one by two, one by two M R into alpha.
टेंशन हमसे पूछा गया है तो देखो जी one by two into M, M कितना बेटे जी पचास के जी, एम कितना है पचास के जी, रेडियस कितना है पॉइंट फाइव मीटर, यानी वन बाई टू कर दूं। अल्फा, अल्फा हमारे पास है देखो फोर पाई, फोर पाई करें इसको सॉल्व, आ जाइए टू से टू फोर, फोर से फोर कैंसिल हो गया, तो वैल्यू हमारे पास है पचास into pi, pi N three point one four, पचास इंटू तीन कितना डेढ़ सौ, वन फिफ्टी से बड़ा आंसर कौन सा है फोर। और जब मल्टीप्लाई करेंगे प्रॉपर आप थ्री पॉइंट वन फोर से फाइव का तो कितना ये फिफ्टीन पॉइंट सेवन आएगा, तो अप्रोक्स टेन से मल्टीप्लाई कर दो तो वन फिफ्टी सेवन एग्जैक्ट आंसर इसका आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट आते हैं देखो, find the torque about the origin when a force of three J acts on a particle whose position vector is two K meter. यहाँ दो क्वेश्चंस हैं, ये दो हज़ार बीस में आया था और एक है दो हज़ार अठारह क्वेश्चन, दोनों बड़े प्यारे क्वेश्चन है। तो इसमें जो टॉर्क आप निकालते हैं तो टॉर्क इज इक्वल टू होता है क्या, देखो आर क्रॉस एफ। यहां सबसे बड़ी बात है कि ये आर क्या है, ये आर, आर है जिस पॉइंट पे फोर्स अप्लाई कर रहे हैं उस पॉइंट का और जिसके अबाउट अपन निकालते हैं उसके अबाउट पोजीशन वेक्टर है, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है, आप इसको सदिश कह सकते हो। जिस बिंदु बल अपन लगाते हैं उस बिंदु का और जिसकी परितः हमको टॉर्क पूछा गया उसके अबाउट है, यानी ये है R F minus R A. जिस पॉइंट बल लगा रखा है उस पॉइंट का और जिसकी परितः आपको बल गुण पूछा उसके सापेक्ष पहले आपको निकालना पड़ेगा पोजीशन वेक्टर, या इसको आप कह सकते हो विस्थापन सदिश, जो भी आप कहना चाहें, पर भाव एक ही है, अर्थ एक ही, आपको R F minus R A निकालना होगा। अब यहां जिसके अबाउट पूछा गया वो है कौन, origin. Position vector is this, find the torque about its about the origin. इसका मतलब आर ए तो कितना जीरो हो गया, हटाओ। तो ओनली क्या कर देंगे, जिस पॉइंट पे आपने फोर्स अप्लाई कर रखा है उसी का पोजीशन वेक्टर लेकर के उसको एफ से मल्टीप्लाई कर दो। तो फोर्स अपन ने कहां लगा रखा है बताइए साहब, फोर्स ये है और लगा कहां रखा है इसको टू के, तो लिख दें इसको टू के के और क्रॉस फोर्स कितना है three J K, three into two कितना हुआ सिक्स, और ये के के क्रॉस जे के। आप जानते हैं इनका cross multiply anti clockwise sense में अपन इसको पॉजिटिव लेते हैं, तो के क्रॉस जे, के क्रॉस जे कितना माइनस का आई, तो आपका आंसर हो गया माइनस का six I K newton into metre, minus का six newton into metre. Okay, अगला क्वेश्चन देखो, इसमें फोर्स ये है, इसको अपन यहाँ अप्लाई कर रखा है और इस पॉइंट के अबाउट पूछा है। मान लो ये पॉइंट ए है और ये बी है, तो ए पे फोर्स अप्लाई कर रखा है, बी के अबाउट आपसे पूछा गया है, तो निश्चित रूप से अगेंस्ट अगेन अपन वही बात यहाँ पे फॉलो करेंगे। तो टॉर्क हमारे पास कितना होगा, R cross F, R cross. आप देखो इसका नोट्स आप तैयार कर लें, चार पांच इसमें टाइप के क्वेश्चंस हैं, उनमें जो इसका कंक्लूजन है आप पूरा सोल्व करने के बाद इसका कंक्लूजन जो है वो आप तैयार कर लीजिएगा। आधे घंटे में इसको आप ढंग से थोड़ा स्पीड को बढ़ा करके आधे घंटे में इसको पूरा करें पहले, और लास्ट में जो इसका कंक्लूजन है उसको तैयार कर लें और उसको एग्जाम से पहले एक बार देख के चल जाएं। बिल्कुल निश्चित रूप से मान के चलें क्वेश्चन इससे बाहर नहीं आने का। और हम दुआ करते हैं, हम ईश्वर से प्रार्थना कर सकते हैं कि भाई यही क्वेश्चन इसी प्रकार से आपके फिर आए, आप इजीली इन क्वेश्चन को सॉल्व कर जाएं। ठीक है, तो बढ़ते हैं आगे। तो आर यहाँ पे क्या है, जिस पॉइंट के अबाउट आपको पूछा है उसका और जिसके सापेक्ष, सॉरी आपने अप्लाई कहां करना है, इस पे फोर्स अप्लाई कर रखा है, इसके अबाउट से पूछा गया है। तो आर एक्चुअली क्या है, दिस माइनस दिस, यानी आर जो है फोर्स अप्लाई कर रखा है उसका और जिसके अबाउट आपको पूछा है मोमेंट ऑफ टॉर्क पूछा है उसके अबाउट आप निकाल लें। तो टू माइनस का टू यानी जीरो आई के, जीरो माइनस का two, zero minus into minus two तो कितना हो गया प्लस का टू जे के, माइनस का थ्री माइनस का टू तो माइनस का वन के के। एक बार फिर देख लीजिए, यहाँ पे आर एफ जो आर एफ ए का मतलब है आर एफ माइनस का आर ए, वैल्यू पुट करके चेक कर देना आराम से। आपको सिर्फ माइनस करना है टू जीरो माइनस का थ्री और उसमें से टू माइनस का टू और माइनस का टू माइनस करना है, माइनस करने प्लस का माइनस, माइनस का प्लस और माइनस का प्लस और ऐड कर दो, ये खत्म। यहाँ हो गया आपका प्लस का टू, यहाँ हो गया माइनस का वन, तो प्लस का टू माइनस का वन, बिल्कुल एक्यूरेट है। आपको बस मेनली ये आर निकालना इसमें है। और जैसे ये है ना टॉर्क का, वैसा ही आपका जे का एंगुलर मोमेंटम का वो भी है, आर क्रॉस पी होता है। और यहां पर भी आर जो है वो है क्या, आर है पी ए, जिस बिंदु के परितः पार्टिकल गति कर रहा है, जिस बिंदु पे कण है, जिस बिंदु पे पार्टिकल है, जिस बिंदु के परितः आपको मोमेंट मोमेंटम दे रखा है, और फिर हमें किसके सापेक्ष पूछा गया है, वापस वही तरीका, यहाँ फोर्स जहां अप्लाइड कर रखा है उस पॉइंट का, और जिसके अबाउट आपको आस्क है, जिसके अबाउट आपने को पूछा गया है, उसके सापेक्ष आपको निकालो तो डिफरेंस कर दो, दोनों का सेम तरीका है। अब कोई इसमें इश्यू है नहीं, आपको टॉर्क निकालना है, टॉर्क कितना आर क्रॉस एफ कर दीजिएगा, तो आर हमारे पास कितना है, आर हमने फाइंड कर लिया जीरो आई केप और plus two J cap minus का वन के केप, और इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें किससे, फोर से। अब क्रॉस मल्टीप्लाई को अगर आपको आता है तो इजीली आप आगे बढ़ सकते हैं, नहीं है तो आपको समस्या का सामना करना पड़ेगा। तो क्रॉस मल्टीप्लाई कैसे करते हैं चलो आपको सिखा देते हैं। तो इसमें टॉर्क इज इक्वल टू हमारे पास फॉर्मूला है आर क्रॉस एफ का। तो आर हम कैसे देखते हैं, आर हमारे पास था आर क्रॉस एफ, तो आई जे और के, और मैं मेरे तरीके से सोल्व करता हूं आई जे और के। तो जो आई और जे होते हैं ना उनको वापस मैं रिप्लेस रिपीट कर लेता हूं, जिससे कि आपकी यहाँ करेक्ट करेक्टनेस जो उसकी जो प्रायिकता है बढ़ जाएगी और गलत होने के चांस आपके खत्म हो जाएंगे। कैसे, ध्यान दो। तो ये हमारे पास था जीरो दो और माइनस का एक, जीरो दो और माइनस का एक, जीरो दो माइनस का एक, और जीरो और दो को वापस मैं आई और जे वाले को वापस रिवाइज कर रहा हूं, उसको रिपीट कर रहा हूं। अगेंस्ट फोर फाइव माइनस का सिक्स, फोर फाइव माइनस का सिक्स, फोर फाइव माइनस का सिक्स और फोर और फाइव। अब हमको इसमें आई और जे की वैल्यू फाइंड करनी है, तो सब के सब प्लस के ही हम लोग लिख रहे हैं और बहुत आसान सा यहाँ पे तरीका है। आई की वैल्यू निकालनी है, जे का निकालना है, आई का वैल्यू है, जे का वैल्यू है, सब प्लस के हैं, कोई माइनस का नहीं है साहब। अब क्या करते हैं, आई का निकालना हो, इसको प्रेस कर दो तो टू इंटू माइनस का सिक्स कितना, माइनस का बारह, माइनस फाइव इंटू माइनस का वन, माइनस का फाइव, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, तो माइनस का बारह प्लस का पांच, तो ये हो गया आपका माइनस का सात, तो माइनस का सात कर दो। जे का निकालना है, इसको प्रेस कर दो, पहले इसको चेक करो, तो माइनस इंटू फोर, तो देखो ये हो गया माइनस का फोर, फिर minus six into zero zero हो गया, तो माइनस का फोर आ गया जी। अब के निकालना हो तो इसको चेक कर लो, ये तो हो गया आपका जीरो, जीरो इंटू फाइव कितना, जीरो, ये हो गया माइनस का एट, तो माइनस का एट। तो कुल मिलाकर के हमारे पास जो आंसर है माइनस का सेवन आई के और माइनस का फोर जे के और माइनस का एट के के, सारे माइनस ही माइनस आ रहे हैं साहब, माइनस का सेवन, माइनस का फोर और माइनस का एट, माइनस का सेवन, माइनस का फोर, माइनस का एट। तो नाइन्थ क्वेश्चन उसका आंसर कितना है, सेकंड। एक बार क्वेश्चन का आंसर मैच कर लेते हैं, कहीं गड़बड़ ना हो जाए। क्वेश्चन नंबर नाइन और उसका आंसर बिल्कुल एक्यूरेट है साहब, आगे बढ़ सकते हैं आराम से अपन। तो नेक्स्ट देखो, यहां पर ये कोई रोड है और इसको इस पॉइंट से अपन ने हिंज कर रखा है और कहा कि इसको अगर अपन यहां से कट कर दें, कट करने के ठीक बाद आपको पूछा कि इसका एंगुलर एक्सेलरेशन क्या है। यानी क्वेश्चन सिंपल साहब है, एक रोड है, इसका मास कितना कैपिटल एम है, यूनिफॉर्म रोड है, एल इसकी लेंथ है, और इस स्ट्रिंग को अपन काट दें, काटने के ठीक बाद, काटने से पहले इसमें टेंशन फोर्स है, इसको बैलेंस किए हुए, जैसे कट कर देंगे टेंशन यहां से खत्म, इसको हटा दो। उसके बाद है क्या साहब, इसके सेंट्रोमास पे नीचे फोर्स क्या लग रहा है, एमजी।
और ये mg इसको इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क अप्लाई करेंगे। तो इसको काटने के बाद यहाँ पे फोर्स कौन से रहेंगे, एक तो इसका वेट और एक इसमें यहाँ लग रहा है इसका नॉर्मल फोर्स। पर नॉर्मल फोर्स तो कहाँ से पास हो रहा है, पी से, उसका टॉर्क कितना जीरो है। तो ऐसे में अब इस पॉइंट के अबाउट जैसे इसको फ्री करेंगे तो रोटेशन की इसमें टेंडेंसी आएगी। तो आपसे पूछा है कि रस्सी को काटने के ठीक बाद just after cut the string इसका अल्फा कितना है, तो हम जानते हैं टॉर्क इज इक्वल टू होता है आई अल्फा, और इससे पर निकालते हैं अल्फा तो वो है टॉर्क अपॉन आई। ठीक है, अब ये टॉर्क आपको देख रहे हैं जितने फोर्स है उन सबका नेट टॉर्क है, आई है जिस पॉइंट की अबाउट रोटेट कर रही है बॉडी उसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया है। तो देखो अल्फा इज इक्वल टू हमारे पास टॉर्क तो कितना है एम जी इंटू ये डिस्टेंस, ये टॉर्क आर्म कहलाएगी, तो ये हो गया आपका M G into L by two upon moment of inertia, ये है वन बाई थ्री और एम एल का स्क्वायर। एम से एम कैंसिल हो गया, एक एल से एल कर देता हूं, थ्री चला गया ऊपर, तो three G upon twelve, three G upon twelve ये इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, अब बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट में, क्वेश्चन नंबर इलेवन। वैसा ही क्वेश्चन है, a rope is wound around a hollow cylinder. एक होलो सिलेंडर है, होलो सिलेंडर है, इसका मान लो मास एम है, आर इसकी रेडियस है, उसके अबाउट एक, एक रोप को रस्सी बाँध रखी है साहब, और आपसे पूछा है कि इसका मास कितना है, ये थ्री के जी, रेडियस कितना दे रखा है अपने को फोर्टी सेंटीमीटर यानी point four metre, point four metre. What is the angular acceleration of the cylinder if the rope is pulled with a force of thirty newton? यदि इसको अपन थर्टी न्यूटन से पुल करते हैं तो आपसे कहा जा रहा है कि इसका अल्फा कितना होगा। तो again torque is equal to I alpha से हम लोग फाइंड करेंगे, तो अल्फा हमारे पास कितना, टॉर्क अपॉन आई, टॉर्क। यदि टेंशन फोर्स टी मान लें इसको, आर इसकी रेडियस मान लेता हूं, तो टी इंटू आर इसका टॉर्क हो गया, T into R upon I. I है कौन सा, होलो सिलेंडर। होलो सिलेंडर का आई कितना होता है जिसके अबाउट रोटेट रोटेट कर रहा है, एम आर स्क्वायर और एम आर स्क्वायर। करें इसको सोल्व, एक आर से आर कैंसिल हो गया तो टी अपॉन कितना है एम आर। तो ध्यान करें टी हमारे पास कितना है थर्टी न्यूटन, मास कितना है साहब थ्री, तो थ्री इंटू रेडियस कितना है हमारे पास इसका पॉइंट फोर, रेडियस कितना है पॉइंट फोर, पॉइंट फोर। तो देखो इसको उड़ा दें हम यहां से तो कितना हुआ टेन, तो तीन सौ अपॉन कितना ये, इसको उड़ा दें कितना हुआ टेन, हंड्रेड अपॉन फोर यानी twenty five, twenty five radian per second square. ये प्रॉपर इसका आपको अल्फा मिलेगा। नेक्स्ट पे पहुंचता है देखो, अब ये थोड़ा सा बैलेंस के क्वेश्चंस है। तो बैलेंस में क्वेश्चन ये कह रहा है कि rod of weight W is supported by two parallel knife edges A and B and is in equilibrium in a horizontal position. यानी कोई एक रोड है हमारे पास, इसका वेट कितना है, इस रोड का वेट है W, और इसके दो, दो नाइफ हैं ए और बी, जिसपे इसको अपन ने बैलेंस किया। मान लो एक नाइफ अपन यहां मान लेते हैं, इसका एक नाइफ मैं यहां मान लेता हूं, इसको मैं कर रहा हूं ए नाइफ, इसको कर रहा हूं बी नाइफ, और इन पे इसको अपन ने बैलेंस किया हुआ है, ठीक है। The knives are at a distance d from each other, दोनों जो नाइफ है वो एक दूसरे से d दूरी पर आए, कोई दिक्कत नहीं है। The centre mass of the rod is at a distance x from A, centre mass है ए से x दूरी पर है। मान लो इसका सेंटर मास, जहां पे इसका वेट लगने वाला है कितना W, ये W यहां से पास हो रहा है, पर ये कहा जा रहा है कि ये डिस्टेंस कितनी x है, d में से x, तो ये क्या बनी है d minus x, d minus x। तो आपसे पूछा तो normal reaction on A is, A पे नॉर्मल रिएक्शन कितनी है, बॉडी रोड कंप्लीटली इक्विलिब्रियम में है। जब कोई रोड इक्विलिब्रियम में हो, और कौन सा इक्विलिब्रियम है, ट्रांसलेशनल भी है और कौन सा रोटेशनल भी है। जब दोनों प्रकार का समय है, रोटेशनल भी है और आपका ट्रांसलेशनल भी है, तो इसमें हर पॉइंट के अबाउट नेट टॉर्क कितना जीरो होता है। आप ए के अबाउट निकाल लो, चाहे आप इस सेंटर मास के अबाउट निकाल लो, चाहे आप निकाल लो बी के अबाउट, सारे पॉइंट के अबाउट इसका टॉर्क कितना नेट जीरो होता है। हमको निकालना है इसमें नॉर्मल फोर्स ऑन ए, तो इसका नॉर्मल फोर्स जो है ये इसको नीचे प्रेस करिए, ऊपर की तरफ फोर्स आपका लग रहा है एन, ये हमको एन निकालना है। ऐसे में आप क्या करें कि, और एन भी आपको निकालना नहीं है, तो इस पॉइंट के अबाउट इसका नेट टॉर्क चेक कर लो, इस पॉइंट के अबाउट, तो यहां जो नॉर्मल फोर्स ऊपर लग रहा है वो तो अपने इस पॉइंट से पास हो रहा है, उसका तो हम मान लें टॉर्क कितना जीरो, मान क्या लें जीरो ही होता है। अब एक डब्ल्यू है, इसका टॉर्क कैसा होगा देखो एन टी क्लॉकवाइज, और एन वन का टॉर्क कैसा है क्लॉकवाइज, दो दो यहाँ पे टॉर्क है, दोनों आपस में कैसे इक्वल और अपोजिट है, तो नेट कितना हुआ जीरो होगा। तो इसके अबाउट अपन निकालते हैं एक इसका और इसका, तो इसके अबाउट देखो W का कितना टॉर्क हुआ, W इंटू डिस्टेंस कितनी है D minus x is equal to, ये है नॉर्मल फोर्स आपका एन ए, और इसकी डिस्टेंस कितनी यहां से यहां तक की डी, बस क्वेश्चन हो गया। आपको निकालना था एन ए, हटाओ इसको, कर दो डिवाइड यहां से, तो एन ए कितना W D minus x upon कितना डी है। अगर आपको पूछते कि, कि एन बी कितना है तो इसके अबाउट आप चेक कर दो, पूछे कि एन ए और एन बी का रेशियो कितना है तो आप सेंटर मास के अबाउट निकाल लो, उस केस में N A into x, N A into x equal to कौन सा हो जाएगा N B into D minus x हो जाएगा, रेशियो भी निकाल सकते हैं उससे। तो ये सारे क्वेश्चंस आपको ऐसे करने होते हैं। नेक्स्ट तो क्वेश्चन ये भी बड़ा शानदार था, यहाँ क्वेश्चन दे रखा है, एक रोड हमारे पास है और रोड की प्रॉपर्टी क्या है कि इसका मास कितना है, देखो मास है 500 ग्राम यानी वन बाई टू के जी, और इसकी लेंथ कितनी है 200 सेंटीमीटर, 200 सेंटीमीटर। और इसको हमने 40 सेंटीमीटर के पॉइंट से पाइवटेड कर रखा है और सिस्टम कैसा इक्विलिब्रियम में है 40 सेंटीमीटर के अबाउट। अब कह रहा है कि यहां से 20 सेंटीमीटर पे एक लगा रखा है वेट कितना 2 केजी, और यहां से 160 सेंटीमीटर, इसका सेंटर मास यूनिफॉर्म लिखा क्वेश्चन देखो, यूनिफॉर्म रॉड, इसका मतलब सेंटर मास टोटल इसकी लंबाई अगर 200 सेंटीमीटर तो सेंटर मास है कहां पर? अगर ऐसे मान लो कि ये कोई रोड है, इसकी टोटल लेंथ कितनी 200 सेंटीमीटर है, इसका जीरो वाला एंड है, मान लो ये इसको मैं कह दूं इसका सेंटर ऑफ मास, तो इसके जीरो होने पर ये कितना 100 सेंटीमीटर है, ये कितना है लास्ट एंड इसका 200 सेंटीमीटर, 200 सेंटीमीटर। तो जो इसका वेट लग रहा है W, वेट जो W लग रहा है इसको अपन कह रहे हैं वन बाई टू के जी, तो वन बाई टू इंटू कितना, जो वन बाई टू के जी हो गया इंटू जी, ये फोर्स यहां पे लग रहा है। जो 20 सेंटीमीटर पे 2 लग रहा है, यहां से 20 है, अगर ये यहां से 20 टोटल इसकी 100 सेंटीमीटर, यहां से कितना हुआ 80 सेंटीमीटर, सेंटर मास दूर कितना है। पर हमको तो फाइंड करना कहां से है, जिस पॉइंट के अबाउट इसको अपन ने पाइवटेड कर रखा है, पाइवटेड एंड है वो कितना है 20 सेंटीमीटर पे है, ये यहां से आपने इसको पाइवटेड कर रखा है। देखो एक सेकंड, 20 पे तो अपन ने वेट लगा रखा है, सॉरी 20 पे वेट कितना है 2 केजी, और 40 सेंटीमीटर, 40 सेंटीमीटर पे आपने पाइवटेड कर रखा है, तो इस पॉइंट के अबाउट 40 के अबाउट नेट टॉर्क कितना जीरो है। तो ध्यान करो कि 40 के इस तरफ तो ओनली ये तो 2 केजी है, तो 2 केजी का टॉर्क कितना होगा 2 केजी का, तो mg इंटू इसकी लेंथ कितनी, लेंथ यहाँ 40 माइनस की 20 कितना 20 सेंटीमीटर। तो देखो इसमें ऐसा है कि टॉर्क जो एंटी क्लॉकवाइज है इज इक्वल टू टॉर्क कौन सा है क्लॉकवाइज, बैलेंस कंडीशन है। टॉर्क क्लॉक एंटी क्लॉकवाइज ओनली किसका 2 केजी का है, तो इसको 2 इंटू जी जी हटा रहा हूं, तो इसकी डिस्टेंस कितनी है 20 सेंटीमीटर, 2 इंटू 20। अच्छा इसके अबाउट निकाल रहे हैं तो यहाँ नॉर्मल फोर्स का कोई इश्यू नहीं है। वेट कहाँ है, वेट है इस एंड से कितना, इस एंड से 100 सेंटीमीटर पे है, तो जिस पॉइंट से अपन इसको पाइवटेड कर रखा है, सॉरी 40, उससे डिस्टेंस कितनी आई है, उससे डिस्टेंस आपकी हो गई 100 माइनस चालीस साठ, और मास कितना इसका था one by two, one by two into कितना sixty plus, one by two into sixty plus, plus देखो इसका जो टोटल लेंथ था 200 सेंटीमीटर, परंतु अपन यहां से 160, तो जहां से पाइवटेड कर रखा है उससे डिस्टेंस कितनी 120 सेंटीमीटर, और इस 120 सेंटीमीटर पे आपने लगा रखा है वेट कितना m, तो mg इंटू ये डिस्टेंस, तो मैं ओनली ले रहा हूं जी सब में था कॉमन उसको उड़ा चुका हूं, m इंटू कितना 120।
अब इसको सोल्व कर दीजिए, ये हमारे पास कितना हुआ 40 इज इक्वल टू साठ बटा दो कितना हुआ 30 प्लस ये 120 एम, इसको लाओ इस तरफ 10, 10 इक्वल टू 120 एम, तो एम कितना 10 अपॉन 120, 10 उड़ा दो तो one upon twelve K G, one upon twelve K जी, ये इसका राइट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट देखो, two rotating bodies A and B of masses m and 2m with moment of inertia this, आपको दे रखा है इनका order, have equal kinetic energy of rotation. दोनों की दे रखी क्या है, इक्वल रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी। तो आपसे पूछा है कि अगर ये इनके एंगुलर मोमेंटम है तो इनका रेशियो क्या होगा। तो एक तो फॉर्मूला अपन जानते हैं इसमें कि रोटेशनल जो काइनेटिक एनर्जी है जिसको अपन कहते हैं हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, या हम कहते हैं इसको J square upon two I, J square upon two I. हमें यहां कहा जा रहा है कि इक्वल क्या है, रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट है, इक्वल है, तो जे का ऑर्डर क्या है। तो इससे अपन अगर जे की वैल्यू फाइंड करते हैं तो जे हमारे पास आ जाता है two I into K R, K R constant है तो जे प्रोपोर्शनल हो गया रूट ऑफ आई। ऐसे में जिसका आई ज्यादा होगा उसका जे भी ज्यादा होगा। और हमको दे रखा है इसमें कि I B more than I A, तो डेफिनेटली यहां पर जे बी मोर देन क्या हो जाएगा, जे ए। जे बी या एल बी इसको कर रखा है तो L B more than L A. Next यहां पर भी देखो क्वेश्चंस, अब जैसे कुछ पार्ट आप देखें तो यहां पर ये जो आप पढ़ते हैं कोणीय संवेग संरक्षण का नियम, जब भी सिस्टम पे बाहर से कोई बल लागू नहीं लगता है, बाहर से कोई टॉर्क अप्लाई नहीं करते हैं, पर नेट टॉर्क, नेट टॉर्क अगर जीरो है तो हमेशा इसका एंगुलर मोमेंटम क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। तो यहाँ क्वेश्चन है कि एक कोई मास है, उसकी स्पीड कितनी है, वी नॉट है, उसको अपन पहले आर रेडियस है आर नॉट, उस पर उसको रोटेट करवा रहे हैं और फिर अचानक ओनली इसकी लेंथ को कम करके बिना किसी बाहर के फोर्स के हम देखो यहां सब खींच रहे हैं तो ओनली टॉर्क, टॉर्क जो होता है उसका हमेशा आप देखो टॉर्क का सेंटर के अबाउट है वो टॉर्क, जो tension force, sorry tension force बदलाव आएगा, और टेंशन फोर्स एक इंटरनल फोर्स है जो एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, इसका कोई बाह्य टॉर्क में एक्सटर्नल टॉर्क में कोई रोल भी नहीं होता, तो ऐसे में उसको तो अपन यहाँ पे कंसिडर भी नहीं करें तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ एक सिंपल एक धागा, उससे अपन धागा मान लो, मान लीजिए कोई उसे स्मॉल मास बांध रखा है, उसके ऊपर रोटेट करवा रहे हैं और फिर नीचे से खींच के धागे को और इसकी रेडियस को अपन कम कर रहे हैं, तो बाहर से कोई फोर्स अप्लाई नहीं कर रहे हैं ना। तो ऐसे में यहां से पूछा है कि इसकी बाद की एनर्जी कितनी है, तो ध्यान दो पहले ये मास एम और इसकी स्पीड वी नॉट है, तो अभी इसकी इनिशियल काइनेटिक एनर्जी कितनी है, वो है half M into V naught का स्क्वायर। अब बदलाव हम किसमें कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ इसकी रेडियस को बदल रहे हैं। तो देखो इसकी काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला वैसे होता क्या है, के इक्वल टू होता है J square upon two I.
जे कांस्टेंट है तो J square upon two. I यहाँ पे क्या है साहब, मोमेंट ऑफ इनर्शिया, और एक पार्टिकल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया है कितना, ये मास है, are not इसकी रेडियस है, तो एम इंटू are not का स्क्वायर। जे कांस्टेंट है, मास भी फिक्स है, कांस्टेंट है। तो अब बताओ आप यहाँ पे कि के प्रोपोर्शनल टू है क्या, वन अपॉन are not का स्क्वायर। और आपने क्या कर दिया, रस्सी को खींच करके रेडियस को अपन ने आधा कर दिया, और रेडियस के आधा करने पे जैसे इसको अपन देखें आर बाई टू कर दूं तो के कितना हो गया, four times, K dash equal to कितना, फोर के कर दूं साहब ऐसे ही, तो फोर के इनिशियल कितनी थी हमारे पास, वन बाई टू, और ये एम इंटू we not का स्क्वायर, और जैसे इसको उड़ा दो तो two M naught sorry M into V naught का स्क्वायर, इसका आंसर बन जाएगा two M into V naught का स्क्वायर। तो जे का यहां पर कंजर्वेशन होगा। A solid sphere of mass small m, radius r is rotating about its diameter. A solid cylinder of the same mass, पहले है सॉलिड स्फीयर और फिर है सॉलिड सिलेंडर, एक तो स्फीयर है और एक हमारे पास है सॉलिड सिलेंडर, दो चीजें हैं इसमें। मास इसका स्मॉल एम, आर इसकी रेडियस है। A solid cylinder of the same mass, same radius small m, और इसकी रेडियस भी कितनी है, आर है। दोनों अपनी ज्योमेट्रिकल एक्सिस के अबाउट, ये भी अपने इस अक्ष के अबाउट और ये अपने इस अक्ष के अबाउट रोटेट कर रहा है। With an angular speed twice that of the sphere. बेलन की घूर्णन की कोणीय चाल गोले से दो गुना है। गोले की अगर चाल ओमेगा है तो कितनी है, टू ओमेगा। बेलन के घूर्णन की कोणीय चाल गोले से दो गुना है, तो स्फीयर की अगर ओमेगा है तो कितनी है, टू ओमेगा। साफ साफ लिखा ना, about its axis with an angular speed twice that of the sphere. Sphere का अपन मान लेते हैं ओमेगा, तो बेलन का हो गया टू ओमेगा। तो आपसे पूछा है the ratio of their kinetic energies of rotation, rotation kinetic energy यानी के आर, के आर होता है half I omega square, I omega square. तो दोनों आई भी अलग है, ओमेगा भी अलग है, तो ये तो पूरा करना पड़ेगा अपने को। तो के आर किसका, solid sphere upon K R solid cylinder, solid cylinder. तो देखो साहब, वन बाई टू आई, ठोस गोले का कितना, दो बटा पांच, two by five M R square, omega तो ओमेगा स्क्वायर ही है, अपॉन वन बाई टू, और सॉलिड ठोस बेलन का अपनी ज्यामितीय अक्ष के सापेक्ष कितना, एक बटा दो M R square, M R square है ना, एम आर स्क्वायर। और ये ओमेगा स्क्वायर ये कितना हुआ, टू ओमेगा स्क्वायर कितना, फोर ओमेगा स्क्वायर।
ये होगा। अब इसको अपन सॉल्व करें तो देखो टू से टू यहाँ पे कैंसिल, एम आर स्क्वायर से M R square cancel, omega square से ओमेगा स्क्वायर भी कैंसिल हो गया, और ये फोर से फोर भी कैंसिल, तो यहां रहा only one by five, one by five, और ये इसका रेशियो हो गया वन बाई फाइव। ओके, तो बड़ा प्रॉपर वे से अपन चलेंगे तो क्वेश्चन बहुत इजी है। हमने आपको शुरू में कहा था कि कुछ इसकी साइटें फिक्स हैं जहां से क्वेश्चंस आपके आ रहे हैं। अच्छा, अब आपको पूछा जा रहा है कुछ एनर्जी के बारे में, तो एनर्जी का खेल ध्यान रखना, तीन तरह की एनर्जी है, के कौन सा ट्रांसलेटरी और के कौन सा आपका रोटेशनल और के कौन सा है इसमें टोटल। तो के टी इसको अपन कहते हैं बीटा के टी, और ये है साहब one plus beta into K T. तीन एनर्जी है, ट्रांसलेशनल शुद्ध स्थानांतरीय, रोटेशनल शुद्ध घूर्णी, और ये है शुद्ध लौटनी गति में टोटल काइनेटिक एनर्जी। के टी जो है वो होती है हाफ एम वी स्क्वायर। तो मैं पूछा ये एक ठोस गोला है, है ना, और वो रोटेट कर रहा है, इस रोलिंग रोलिंग कर रहा है, तो इसमें आपको रोलिंग में प्योर रोटेशन भी है, साथ में ट्रांसलेशन मोशन भी है। तो हमें पूछा है कि इसकी के कौन सी ट्रांसलेशनल और ट्रांसलेशनल प्लस रोटेशन दोनों का जो रेशियो आपको निकालना है, यानी किसका, इसका रेशियो इसके साथ पूछा है। तो के टी अपॉन के टोटल, तो ये हो गया आपका K T, K T upon one plus beta into K T, और के टी से के टी कैंसिल होगा तो one upon one plus beta, one upon one plus. अच्छा, यहाँ पे है सो सॉलिड स्फीयर, तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना, दो बटा पांच एम आर स्क्वायर, तो बीटा कितना दो बटा पांच, जो अपने सदाहरी में लिया था ना, जो बीटा, बीटा एक्चुअली है क्या, याद करो जो मैंने शुरू में लिया था सदाहरी, और सदाहरी में जो हमारे पास दो बटा पांच एम आर स्क्वायर, ए बटा दो एम आर स्क्वायर, दो बटा तीन एम आर स्क्वायर, और फिर फाइनली अपन का था वन एम आर स्क्वायर। जो एम आर स्क्वायर का कोफिशिएंट था उसको मैं यहाँ बीटा के रूप में ट्रीट कर रहा हूं, दो बटा पांच है, ए बटा दो है, दो बटा तीन, और कौन सा वन, ये सब बीटा है। तो ये हो गया आपका seven by five, one upon seven by five, तो फाइव रेशियो सेवन, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं। The ratio of this relation for solid sphere mass small m radius r rolling down an inclined angle theta with slipping and slipping down the inclined without rolling is. Question क्या कह रहा है कि हमारे पास एक नत्तल है, उससे किसी बॉडी को आपने छोड़ा है, तो एक तो है इसमें रोलिंग विदाउट स्लिपिंग, रोटेशन हो रहा है प्योर रोलिंग के साथ, एक है slipping down the inclined plane, एक ओनली स्लिप कर रहा है।
क्वेश्चन देखो, किसी नत समतल का आनत कोण थीटा है, इस पर एम द्रव्यमान और आर त्रिज्या का ठोस गोला अपने ऊपर से नीचे की ओर इस प्रकार से गति कर रहा है कि फर्स्ट कंडीशन में गति पूर्णतः लौटनी है और इसमें कोई स्लाइडिंग नहीं है, है ना। दूसरे में गति केवल कौन सी स्लाइडिंग है। तो आपको पूछा है इन दोनों दिशाओं में इसका सोल्यूशन कितना है। रोलिंग का ए जो होता है वो आपका है G sine theta upon one plus beta या K square by R square. ये टोटल रोलिंग मोशन का ए जब ओनली इसमें स्लाइडिंग मोशन होती है वो होता है आपका जी साइन थीटा। तो हमको पूछा है ए आर और ए स्लाइडिंग का, है ना। तो A R upon A sliding का अपन निकालेंगे तो अगर मैं से इसको इससे डिवाइड कर दोगे तो आपका आंसर है वन अपॉन कितना, one plus K square by R square. Okay, तो वन अपॉन वन प्लस ठोस गोला है तो दो बटा पांच, अगेन वही आ गया, तो कितना सात बटा पांच और पांच अनुपात सात। नेक्स्ट, यहाँ क्वेश्चन देखो क्या है, बड़े सिंपल क्वेश्चन आते हैं यहाँ पर। ये कोई नतल है और ये मान लो प्लेन सरफेस है, यहाँ कोई बॉडी है कोई जो रोटेट कर रही है और साथ में स्लिप भी कर रही है, सॉरी ये है rotation without slipping, pure rolling, pure rolling motion. Body यहां पर इस रफ सरफेस पर फ्रिक्शन के अगेंस्ट बिना किसी वर्क किए हुए और शुद्ध लौटनी गति करते हुए जा रहा है। अब इसके सामने मान लो कोई पहाड़ी है जिसपे इसको राइज करना है, तो राइज करने के क्वेश्चंस यहाँ पे देखो, एक तो क्योंकि यहाँ पर कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी आपको अप्लाई करनी है, पर ये क्वेश्चन आते हैं उसमें दो बात ध्यान रखनी पड़ती है। एक तो ये देना पड़ता है कि ये सरफेस किस प्रकार की है, स्लाइड जिसपे है ना, ये स्लाइडर जो है वो सरफेस किस प्रकार की, स्मूथ है या रफ है। स्मूथ होने पर सी ओ एम ई यानी कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी किसका करना है, और रफ है स्मूथ सरफेस होने पर आपको ध्यान रखना है इसमें प्योर, अगर इसकी स्लाइडिंग, सॉरी सर एक बार फिर आपको रिपीट कर दूं, अगर सरफेस कैसी स्मूथ है, सरफेस की स्मूथ होने पर आप सिंपल ध्यान रखें इसमें ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी है उसी का ही मैकेनिकल से, सॉरी ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी का पोटेंशियल में कन्वर्जन होगा, तो उसमें कितना है half m into V square is equal to कितना एम जी एच, और इसमें एम से एम गुणा दो तो एच हमारे पास कितना हो जाएगा V square upon two G है। वो बॉडी की नेचर पे डिपेंड नहीं करेगा कि वो ठोस गोला है, चकती है, डिस्क है, रिंग है, क्या है, उस पर डिपेंड नहीं करेगा। अगर सरफेस कैसी रफ होगी तो रफ सरफेस पे फ्रिक्शन भी होगा जो ओमेगा को रिड्यूस करेगा। अगर सरफेस स्मूथ है, बॉडी रोटेशन करते हुए जा रही है, टॉप पे पहुंचने के बाद इस रोटेशन बना रहेगा, परंतु उसकी स्पीड कौन सी ट्रांसलेशनल है वो जीरो हो जाएगी। रोटेशन अभी भी इसके पास है, बाद में रहेगी।
रोटेशन को खत्म करने वाला टॉर्क इसके पास नहीं होगा, इसलिए ऐसा नहीं कर पाएगी, इसलिए मैंने इसको अप्लाई करा है। जब रफ सरफेस होगी तो टॉर्क भी होगा, तो उस समय क्या होगा, टोटल जो इसकी half m into v square into कितना one plus beta, one plus beta, उसका हमको यूज करना है और उससे क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने हैं। तो यहाँ ध्यान करो, एक ऑब्जेक्ट है, एच आपको दे दिया गया है, तो one by two into m into v square और ये वन प्लस बीटा और m g into h, h आपको दे रखा है three v square upon four g. तो हाँ एक बार पुनः ध्यान दे लो, सरफेस स्मूथ है, एच अपन निकालेंगे v square upon two g, body के नेचर पर डिपेंड नहीं करेगा, सरफेस रफ है, आपको इसमें मैक्सिमम हाइट के लिए पूछे तो आप इसी को अप्लाई कर दें, और कुछ लिखा ही नहीं है, सरफेस रफ है स्मूथ है, और सिंपल क्वेश्चन आते हैं आपके, और जहां लिखा आता है मैक्सिमम हाइट ज्ञात कीजिए तो आपको रफ सरफेस मानते हुए सॉल्व करना है। स्मूथ लिखा है स्मूथ को फॉलो करना है, कुछ नहीं लिखा जाए रफ मानते हुए आपको सॉल्व करना चाहिए, और ऐसा ही कोई एक ऑप्शन आपको मिलेगा। ठीक है, तो अब इसमें आप देख सकते हैं इसकी वैल्यू को आपने पुट कर दिया और वैल्यू पुट कर चुके हैं, तो ध्यान दो, करें इसको सॉल्व, जी से जी कैंसिल हो गया, ये एम we square से आपका एम we square cancel हो गया, और ये हमारे पास है वन बाई टू, टू से इसको उड़ा देता हूं तो कितना टू आ गया, थ्री बाई टू रहा, तो one plus beta equal to three by two, one plus beta equal to कितना थ्री बाई टू है, तो इसको कर दूंगा one plus one by two, तो बीटा कितना वन बाई टू किसका होता है, चकती का, किसका, डिस्क का या ठोस बेलन का, सॉलिड सिलेंडर का, उसका भी है पर ऑप्शन में है नहीं, तो इस तरह से आपको करना है। नेक्स्ट बढ़े, अच्छा, a disc is sphere of same mass, sorry, a disc and a sphere of same radius but different masses roll off onto inclined plane of the same altitude and length. Which one of the two objects gets to the bottom of the plane first? यहाँ सबसे पहले कौन आता है, सदाहरी। सबसे पहले सदाहरी का सबसे पहले कौन आता है, जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया सबसे कम होगा वो सबसे पहले आएगा, और पहला कौन है, स्फीयर। याद कर लो बिल्कुल सदाहरी, सदाहरी सबसे पहले ये, उसके बाद ये, साथ में कौन, ठोस बेलन, उसके बाद होलोस्फीयर, सबसे लास्ट में कौन आता है, रिंग आता है। अच्छा, नेक्स्ट है a solid sphere is rotating freely about its symmetry axis in free space, the radius of the sphere is increased keeping its mass same. तो यहाँ ये सिंपल क्वेश्चन आते हैं कि अपने पास एक ठोस गोला है, मुक्त आकाश में गति के लिए स्वतंत्र है, बाहर से कोई अपन टॉर्क अप्लाई नहीं कर रहे हैं, जब बाहर से कोई टॉर्क अप्लाई नहीं करेंगे तो ऐसे में हमेशा एंगुलर मोमेंटम क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। एक बार पुनः देख लो, कोई ठोस गोला मुक्त आकाश में अपनी समित अक्ष के प्रति मुक्त रूप से घूर्णन कर रहा है, इस गोले का द्रव्यमान समान रूप समान रखते हुए इसकी त्रिज्या को अपन ने बढ़ा दिया। जैसे अपन क्वेश्चन था ना पहले वाला, एक, एक डोरी से अपने मास बांध रखा था और लेंथ को अपन ने कम कर दिया था, वहां भी कोई बाहर से टॉर्क अपन अप्लाई नहीं कर रहे हैं, एक्सटर्नल टॉर्क जीरो है, टॉर्क के जीरो होने पे डेफिनेटली कोणीय संवेग एंगुलर मोमेंटम कंजर्व रहेगा। नेक्स्ट पे पहुंचते हैं। Three objects, A solid sphere है, बी थिन सर्कुलर डिस्क है, सी है circular ring, each have the same mass m radius m, सब तीनों के मास एम है, रेडियस भी कैसे बराबर है। They all spin with the same angular speed, सब एंगुलर स्पीड इक्वल से रोटेट कर रहे हैं। Their own symmetrical axis, the amount of work required to bring them to rest would satisfy the relation. Rotation कर रहे हैं, उनको सबको स्टॉप करना है। स्टॉप करने के लिए जो वर्क डन अपन करेंगे, तो काइनेटिक थ्योरी जो डब्ल्यू अपन कहते हैं, वर्क एनर्जी थ्योरम, उसके अकॉर्डिंग अपन कहते हैं ना delta, sorry according to W T, W E T के अनुसार डब्ल्यू जो नेट होता है, W net is equal to कितना होता है, डेल्टा के। डेल्टा के क्या है, K final minus K initial. K final कितना, स्टॉप कर दें जीरो, तो जो काइनेटिक एनर्जी है उसी का नेगेटिव वर्क आपको करना होता है, काइनेटिक एनर्जी का नेट उसी के अगेंस्ट, तो W जो है उसका अमाउंट है कितना, K initial के बराबर, तो हाफ क्या कर दूं, आई ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा सबका बराबर है। तो बताइए W किस पे डिपेंड कर रहा है, I पे कर रहा है, I के समानुपाती है। अब अगर हमारे पास जो सिमेट्रिकल बॉडीज हैं और उन सारी सिमेट्रिकल बॉडीज का I, जिसको कि अपन ऑर्डर के साथ बता चुके हैं आप लोगों को, सदाहरी सबका मास इक्वल है, रेडियस इक्वल है, ओमेगा सब सेम है, तो आई जिसका ज्यादा होगा उसका वर्क डन भी ज्यादा होगा। अब सबसे अधिक आई किसका है, रिंग का। हमारे पास तीन बॉडी है, बॉडी को अपन चेक कर लें, ए, बी और सी। ए कौन है, सॉलिड स्फीयर, सॉलिड स्फीयर आप जानते हैं इसका आई सबसे कम है। बी कौन है साहब, सर्कुलर डिस्क, ये डिस्क आ गया। और सी कौन है साहब, सर्कुलर रिंग, रिंग आ गई, तो उसी ऑर्डर में आ गया ना। अब इसका आई ए है, इसका आई बी, इसका आई सी है, तो इसी ऑर्डर में है। जिसका आई ज्यादा उसका वर्क डन भी ज्यादा होगा। सबसे ज्यादा वर्क डन किसका है, डब्ल्यू सी, उसके बाद डब्ल्यू बी और डब्ल्यू ए। निश्चित रूप से आपका आंसर ये आएगा। A disc of radius 2 meter and mass 100 kg rolls on horizontal floor. एक और डिस्क है, उसका दे रखा है रेडियस, मास दे रखा है। Its center of mass has speed of 20 centimeter per second. How much work is needed to stop? Stop करना है इसको, तो W जो स्टॉप का मतलब W कितना हो रहा है, जो काइनेटिक है उसका W जो नेट है कितना, काइनेटिक का वैल्यू हो गया बस। और ये है कितना, हाफ। रोल्स, रोलिंग मोशन में इसका half m into v square into one plus beta.
तो one by two into M into V square one plus beta, beta कौन है साहब? डिस्क, तो one by two, three by two कर दूंगा, थ्री बाई टू और ये तो three by four M into V square, three by four into mass कितना है साहब? हंड्रेड के जी, वी स्क्वायर वेलोसिटी कितनी है? ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो point four, point four into point four, point four into point four यानी कितना? सोलह इंटू दस की पावर माइनस का दो। ठीक है, सौ से इसको उड़ा देता हूं, चार से चार चौक सोलह, तो चार तीन बारह, कुछ गड़बड़ किया, एक बार पुनः देखते हैं। A disc of radius 2 meter and mass 100 kg rolls on a horizontal floor. Its center mass has speed of 20 cm per second. How much work is needed to stop it? तो अपन आगे पहुंचते हैं। देखो एक डिस्क हमारे पास है, उसकी रेडियस हमारे पास है, उसका मास भी दे रखा है। तो ध्यान करें रेडियस कितना है? 2 मीटर, रेडियस 2 मीटर, मास कितना है? 100 केजी और सेंटर मास की स्पीड कितनी है? 40 सेंटीमीटर पर सेकेंड। और मोशन कौन सा है साहब? रोल्स, रोलिंग मोशन है, उसको स्टॉप करना है, तो टोटल काइनेटिक एनर्जी को आपको खत्म करना है। तो one by two M V square, disc का वन बाई टू, तो three by two, three by four, three by four M V square, ठीक है, थ्री बाई फोर। तो कैलकुलेशन एक बार पुनः देखते हैं, three by four into mass कितना है? हंड्रेड के जी, वी, तो वी हमारे पास है, अच्छा बीस था ना, पॉइंट टू, पॉइंट टू का स्क्वायर, तो फोर इंटू कितना? टेन की पावर माइनस का टू, यह हमने गड़बड़ कर दिया, ये होगा ना, तो फोर इंटू कितना है? टेन की पावर माइनस का टू, ये इससे कैंसिल, चार तीन बारह, फोर से फोर कैंसिल, थ्री, थ्री जूल इसका राइट आंसर आ जाएगा। Next, an energy of 484 joule is spent in increasing the speed of a flywheel from this to this. तो ये आरपीएम में है फ्रीक्वेंसी एफ इनिशियल, तो 60 अपॉन 60 तो कितना हो गया 1। फाइनली कितना है F2, तो ये 360 अपॉन 60 तो कितना हुआ 6, पर ये हर्ट्ज में है, इसका अपन निकालते हैं ओमेगा 1 तो 2 पाई, ये ओमेगा 2 कितना 2 पाई एफ तो हो गया 12 पाई। ठीक है, the moment of inertia of the flywheel, तो यहां से यहां तक करने के लिए इतना हमको वर्क करना पड़ रहा है, तो W जो है ना वो एक्चुअली है क्या, W जो है वो गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर है और प्योर रोटेशन मोशन हो रहा है, तो इसको कर दे अपन हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, तो omega two square minus omega one का स्क्वायर। डन। तो हमको पूछा क्या जा रहा है कि इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा, तो I is equal to कितना, two W upon omega two square minus का omega one square. Two W, W कितना है साहब, four eighty four upon omega two square minus omega one का स्क्वायर। तो ये हमारे पास है दो पाई, तो ये ऐसा कर दें हम लोग, तो बारह का स्क्वायर कितना, one forty four pi square minus कितना, four pi square. Pi square अपन लेते हैं कॉमन, तो दो इंटू चार सौ चौरासी अपॉन पाई का स्क्वायर, एक सौ चौवालीस माइनस चालीस चार कितना हुआ, एक सौ चालीस, तो एक सौ चालीस इंटू पाई स्क्वायर, पाई का मतलब बाईस बटा सात, तो बाईस इंटू बाईस अपॉन सेवन इंटू सेवन, बाईस का स्क्वायर कितना, चार सौ चौरासी, हटाओ। और ये जो टेन है इसको अपन यहां उड़ा दें, सात दूनी चौदह, बीस, इसको उड़ा दो इससे तो कितना हुआ दस, ये सात चला गया ऊपर, सात अपॉन दो कितना, पॉइंट सात, point seven K G metre square. Okay next, और ये इसका last question, two disc of same moment of inertia rotating about their regular axis passing through the center and perpendicular to the plane of the disc with angular velocities omega one and omega two। दो डिस्क हैं ऐसे और इनका अपनी एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया दे रखा है इक्वल, ये भी आई दे रखा है, ये भी आई, इसकी स्पीड है ओमेगा वन, इसकी स्पीड है omega two. They are brought into contact free to face, face to face, दोनों के फेस टू फेस इसको अपन कांटेक्ट में ला रहे हैं, coincide in the axis rotation, जो एक्सिस है वो सेम आ जाए, और इन दोनों को अपन ने क्या जोड़ दिया। The expression for loss of energy during the processes, तो पूछा कि इन दोनों को अपन जोड़ देंगे, तो जोड़ने पे एक तरह से क्या है, इसको अपन मान सकते हैं एक तरह से पूर्णतः अप्रत्यास्थ टक्कर जैसा मान सकते हैं। और पूर्णतः अप्रत्यास्थ टक्कर में आप जानते हैं जो टक्कर हम लोग पढ़ते हैं वहां पर, तो जो डेल्टा ई लॉस अपन पढ़ते हैं ना, वो होता है कितना, one by two M one M two upon M one plus M two into V1 one minus we to का स्क्वायर और वन माइनस ई का स्क्वायर। ई वहां पर कितना होता है? जीरो, पूर्णतः अप्रत्यास्थ टक्कर के लिए, है ना। अब जस्ट जो अपन इसका रिजल्ट निकालते हैं सिमिलरली इसी के अकॉर्डिंग आता है, बस आई के स्थान पे कर दो मोमेंट ऑफ इनर्शिया और वी कर दो ओमेगा। तो यहाँ जो डेल्टा ई लॉस आता है वो है half I one I two upon I one plus I two, तो ये कर दूंगा आई स्क्वायर अपॉन कितना टू आई, और ये omega one minus omega two का स्क्वायर, आई से एक I cancel, I by four omega one minus omega two का square, I by four omega one minus omega two का स्क्वायर। ठीक है जी। तो एक बार पुनः ध्यान दो कि जो ये टॉपिक आप चेक कर रहे हैं रोटेशन मोशन, यहाँ पे बिल्कुल फिक्स साइटें हैं, फिर जोर दे कह रहा हूं, बिल्कुल यहाँ पे पांच या छह ऐसी जगह हैं जहां से क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं। Moment of inertia, radius of gyration, torque, torque में टॉर्क निकालना भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है, और torque equal to I alpha के क्वेश्चंस भी यहाँ आ रहे हैं। जो एक समान कोणीय त्वरण गति है उसके भी क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जा रहे हैं। स्टॉपिंग का या अल्फा यूज किया गया था omega square upon two theta वाला, वो थीटा और अल्फा को देखो कैसे कन्वर्ट करके आपको पूछा जा रहा है। टू पाई रिवोल्यूशंस दे दिया, टू रिवोल्यूशन दे दिया आपको, दो पाई चक्कर के बाद बॉडी स्टॉप हो रही है तो उसको यूज करा गया है। और फिर जो कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी है उसका इस्तेमाल है। तीन तरह की एनर्जी है, के टी, बीटा के टी और वन प्लस बीटा के टी है। जब बॉडी स्लाइड करके ऊपर जा रही है, सरफेस स्मूथ हो, सरफेस रफ हो, उसके क्वेश्चंस आपके हैं। और लास्ट में जो लॉस ऑफ एनर्जी का यहाँ पे क्वेश्चन है, आप गौर करें, ज्यादा कोई इश्यू नहीं है, बहुत सिंपल टॉपिक है, इसको ज्यादा स्ट्रेस मत देना। रोटेशन का टॉपिक बिल्कुल साफ सुथरा है। आप क्वेश्चंस को अगर रिवाइज करके देखते हैं तो आपको साफ अंदाज लगना चाहिए कि मुझे कितना काम करना चाहिए। ठीक है, तो अब इसको अपन फिनिश करते हैं। ओके, thank you, जय CLC.